हाय, अब हम शुरू करते हैं डे नंबर नाइन का चैलेंज और फटाफट देख लीजिए आज आपको क्या करना है। तुरंत टाइम वेस्ट करे बिना आपके चैलेंज के ऊपर डायरेक्टली आ जाता हूँ। सबसे पहले देखिएगा ये मॉक टेस्ट थ्री पे आ जाते हैं। देखिए अभी तक हम लोग ने दो मॉक टेस्ट सॉल्व कर लिए हैं, मॉक टेस्ट थ्री है, ठीक है। आप देख लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा अपने व्हाट्सएप चैट पे, ये वाला नोट आपको मिला होगा, इसको खोलिएगा और पहले के थर्टी क्वेश्चन लगाने हैं आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर थर्टी तक, जिसमें आपको जीएस के क्वेश्चन ज़्यादातर मिलेंगे, तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको लगाने हैं, ठीक है। इसको लगाने में आपको कम से कम एक घंटे का टाइम लग सकता है, तो आप आराम से इसको लगाइएगा और बहुत सोच समझ के लगाइएगा, और जो भी आपको क्वेश्चन ना समझ में आए उसको याद कर लीजिएगा। क्या कर लेंगे आप लोग, याद कर लेंगे, उस क्वेश्चन को मेमोराइज कर लेंगे बहुत अच्छे से। अगले उस पर आते हैं और देखिए अगला है हमारा टीचिंग एप्टीट्यूड। ये वाला हमने आपको इंग्लिश में दे रखा है और ये वाला हमने आपको हिंदी में दे रखा है टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है। आप देखिएगा, अगर आपको इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में पढ़िएगा, वरना ये जो हमने आपको हिंदी में दे रखा है ये आप हिंदी में पढ़िएगा। लेकिन जो लोग भी इस चैनल पे नए आए हैं उनको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके हमारे व्हाट्सएप और TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको नोट्स और जितनी भी चीज़ें हैं सबकी जानकारी मिलती रहेंगी। अगर आपने नोट्स परचेज करने हैं तो आप दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करा दी जाएगी। अब देखिए इसमें क्या करना है आपने कि इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड में जो मैंने आपको इंग्लिश वाला अभी बताया था ऊपर, तो इंग्लिश वाले में आप आ जाएंगे पेज नंबर 11 से लेके 14 तक। 11 से 14 तक क्वेश्चन नंबर 1 से 30 तक के सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप कर डालेंगे, जो कि आपको एमसीक्यू में दे रखे हैं इंग्लिश में। और जो हिंदी वाला टीचिंग एप्टीट्यूड हमने आपको बना के दिया है उसमें आप क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक कर लेंगे, ठीक है। ये आज आपको करना है, तीस मिनट का टाइम इसमें आपको लगना चाहिए। अगर ज़्यादा भी लग जाता है कोई दिक्कत नहीं है, मॉक टेस्ट में शायद आपको कम लग जाए, इसमें ज़्यादा लग जाए, तो एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। आ, दो से तीन घंटे में आपका ये चैलेंज पूरा हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्या करना है आपने, अगला आपको आना है मैथमेटिक्स की ये वाली जो हमने आपको पीडीएफ बना के दी है, देख लीजिएगा 275 पेजेस वाली लेटेस्ट पीडीएफ बना के दी है इंग्लिश में, ठीक है। तो इस पे आप आ जाइए और पेज नंबर पे आ जाइए आप थ्री, सबसे पहला पेज, आ, सबसे पहला टॉपिक है ये पेज नंबर थ्री से 19 तक। इसमें टाइम एंड वर्क आपको मिल जाएगा और टाइम एंड वर्क में 60 प्रैक्टिस क्वेश्चन है, कितने 60 क्वेश्चन है प्रैक्टिस के, और टाइम एंड वर्क से दो या तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने हैं Chandigarh JBT में। तो आप देखिए कि आ, ये जो आपका 60 है, 60 में से आपको शुरुआत में से वन से थर्टी तक के क्वेश्चन कर लेने हैं, ठीक है। पेज नंबर थ्री से नाइनटीन तक सबसे पहले आप कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर फॉर्मूले समझेंगे पेज नंबर थ्री से फाइव तक, और उसके बाद आप सॉल्व करेंगे तीस क्वेश्चन, ठीक है। तीस क्वेश्चंस को आप सॉल्व करेंगे, जो कि आपको शॉर्ट ट्रिक के साथ दिया होगा, शॉर्ट ट्रिक के साथ आपको दिया होगा और उसको आप सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद आप आ जाइए ये वाले पीडीएफ पे, साइंस, जो लोग हिंदी में पढ़ना चाहते हैं साइंस, वो ये वाला हिंदी वाला पीडीएफ देखेंगे। देखिए इस तरह से लिखा होगा वॉल्यूम टू इन हिंदी, यहाँ साफ साफ लिखा होगा। और जो लोग इंग्लिश में तैयारी करना चाहते हैं साइंस की, वो यहाँ पे आ जाएंगे। जनरल साइंस आपको इस तरह से मिल जाएगा और आपको मिल जाएगा वॉल्यूम टू इन इंग्लिश, ठीक है। आपको ये इन इंग्लिश मिल जाएगा साइंस का, ठीक है। देख लीजिएगा वॉल्यूम टू है, क्या नाम है इसका, सर्च कर लीजिएगा, इसी पीडीएफ को सर्च करना है आपको। सेवेंटी फोर पेजेस हैं इसमें, और हिंदी वाला देख लीजिएगा। उसमें आपको साइंस में क्या करना है कि साइंस में आपको इंग्लिश वाले पीडीएफ में अभी तक पेज नंबर टू आपका हो गया है, तो थ्री और फोर आज आप कर लेंगे। और जो हिंदी वाला पीडीएफ है उसमें आपका पेज नंबर थ्री हो गया है तो फोर एंड फाइव आप कर लेंगे, ठीक है। इसमें आपको तीस मिनट का टाइम लगेगा। तो साइंस आपको यहाँ कर लेनी है, हिंदी में आपको फिजिक्स मिलेगी, इंग्लिश में भी आपको फिजिक्स मिलेगी, तो फिजिक्स आप कर लीजिए साइंस में, ठीक है। उसके बाद लास्ट में आप आ जाइए साइनोनिम एंटोनिम पे, अभी तक तीस हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं पेज नंबर वन पे। अब आप आ जाइए पेज नंबर वन के थर्टी वन से फोर्टी टू तक, ठीक है। थर्टी वन से फोर्टी टू तक पेज नंबर वन पे आपको साइनोनिम एंटोनिम जो है वो कंप्लीट कर लेना है। तो अभी तक आप देखेंगे कि आपका वन से लेके फोर्टी टू तक साइनोनिम एंटोनिम कंप्लीट हो चुका है, जो कि एग्जाम्स में, गवर्नमेंट एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। वो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट साइनोनिम एंटोनिम है और एग्जाम आने तक हम आपके वो भी कंप्लीट करा देंगे जो बचे हुए हैं, ठीक है। इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए चलिए, और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप बताइए किस तरह से आप इस चैलेंज को फॉलो कर रहे हैं, और TELEGRAM GROUP और whatsapp group हमारा डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं चैलेंज नंबर नाइन भी आप लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो मिलते हैं आपसे चैलेंज नंबर टेन के वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।